नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। 23 जून को Bihar में होने वाली विपक्षी एकता की बैठक से पहले Congress और Nitish Kumar सरकार के लिए लगा है बड़ा झटका। आपके लिए बता दें कि जहां राहुल गांधी के Bihar पहुंचने से ही पहले Congress की अंतरकला सामने आने लगी है Bihar के नेताओं की, तो वहीं दूसरी तरफ Nitish Kumar से अपना समर्थन वापस ले चुके Jitan Ram Manjhi आज मुलाकात करेंगे देश के गृह मंत्री Amit Shah से। दरअसल आपके लिए बता दें कि Bihar की राजधानी Patna में 23 जून को विपक्षी पार्टियों की बैठक होने वाली है और इस बैठक में Modi विरोधी नेताओं का जमघट लगेगा और बैठक में Modi को हराने का प्लान तैयार किया जाएगा। पर इस मीटिंग में Congress के नेता राहुल गांधी भी शामिल होंगे और बैठक में शामिल होने से पहले ही राहुल गांधी की जो राहुल गांधी हैं वो अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं को संबोधित भी करेंगे। पर राहुल गांधी यानी कि Congress को Patna पहुंचने से ही पहले अब Congress ने ही बड़ा झटका दे दिया है। दरअसल पार्टी में अंदरूनी कला बाहर आ गई है। Congress के प्रदेश प्रवक्ता कुंतल कृष्णा ने पार्टी छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया है, जो कि एक बड़ा झटका है Congress के लिए, क्योंकि जहां एक तरफ Congress यानी कि राहुल गांधी से लेकर मल्लिकार्जुन खड़गे यहां पहुंचने वाले थे Bihar की इस बैठक में, तो वहीं दूसरी तरफ एक ऐसे नेता के द्वारा Congress को छोड़ देना बड़ा झटका ही है Congress के लिए, क्योंकि आपके लिए बता दें कि कुंतल कृष्णा जो है वो Congress से पिछले 25 सालों से जुड़े हुए थे और अब उन्होंने जो है BJP में शामिल होकर Congress के ऊपर निशाना भी साधा और उन्होंने ये भी कहा कि जब राजीव गांधी जी थे तब जैसा लीडर दे, यानी कि राजीव गांधी जैसा लीडर देखा था। और उन्होंने कहा कि आज Bihar में Congress की स्थिति जो है वो काफी ज्यादा बुरी हो गई है। Congress को षड्यंत्र की तरह पूरी तरीके से बर्बाद जो है वो Congress हो गई है। अब ऐसे व्यक्ति को नेता मानने पर मजबूर किया जा रहा है जिसने पूरी जिंदगी Congress को कमजोर करने का काम किया हो, यह नाकाबिले बर्दाश्त है और इसीलिए उन्होंने महागठबंधन सरकार पर हमला किया। उन्होंने कहा कि जनता में Bihar सरकार के प्रति नाराजगी है और आम जनता सरकार के क्रियाकलापों से नाराज है। आपके लिए बता दें कि आज जिस तरीके से Congress के नेता आज Congress को छोड़ रहे हैं और वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन जो है वो Bihar पहुंचकर कितनी ज्यादा मजबूती इस महागठबंधन को दे पाएंगे, इस पर भी आज लगातार सवाल जो हैं वो खड़े होते हुए दिखाई दे रहे हैं कि जो Congress अपने कार्यकर्ताओं को नहीं जोड़ पा रही है और जिनके नेता खुद अपनी पार्टी पर सवाल खड़े कर रहे हैं, आखिरकार वो किस तरीके से गठबंधन को मजबूत करा पाएंगे। आपके लिए बता दें कि ये जो गठबंधन की बैठक होने वाली है विपक्षी एकता की बैठक होने वाली है 23 तारीख को। इसमें जितनी भी पार्टियां हैं वो कहीं ना कहीं अपनी अंदरूनी कला से लड़ रही हैं, चाहे फिर वो Nitish Kumar की सरकार हो जिसमें RJD और JDU मिलकर सरकार बना चला रही हैं और कभी-कभी इन दोनों पार्टियों में भी आपसी मंजिश जो है वो नजर आती है। पर अब आपके लिए बता दें कि अभी फिलहाल में ही यानी कि Jitan Ram Manjhi जो है वो Nitish Kumar सरकार का साथ छोड़ चुके हैं, समर्थन उन्होंने वापस ले लिया है और अब वो Delhi की फ्लाइट जो है उन्होंने सवेरे पकड़ ली है और अब शाम को वो मुलाकात करेंगे गृह मंत्री Amit Shah से। ये इतना ही नहीं, आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ Amit Shah से मुलाकात करेंगे आज Jitan Ram Manjhi, तो वहीं दूसरी तरफ लगातार सियासी गलियारों में अब ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि शायद Jitan Ram Manjhi जो हैं वो फिर एक बार भारतीय जनता पार्टी यानी कि एनडीए का समर्थन करेंगे और एनडीए में वापसी करेंगे, क्योंकि वो Nitish Kumar की सरकार का हिस्सा बनने से पहले पहले भी एनडीए का हिस्सा थे और शायद फिर एक बार वो वापसी करेंगे। और आज अगर वो Amit Shah से मुलाकात कर रहे हैं तो इससे पहले भी उन्होंने Amit Shah से मुलाकात की थी और उसके बाद ही समर्थन वापस लिया है Nitish Kumar की सरकार से। पहले उनके बेटे ने दिया था कैबिनेट से इस्तीफा। इतना ही नहीं, जहां एक तरफ एनडीए में शामिल हो सकते हैं Jitan Ram Manjhi, इससे ही Nitish Kumar की मुश्किलें नहीं बढ़ रही हैं, बल्कि Nitish Kumar पर भड़क भी रही है अब Jitan Ram Manjhi की पार्टी और ये कह रही है कि वो Nitish Kumar के खिलाफ जो है अब मानहानि का मामला करेंगे, यानी कि मानहानि के केस में फंसाएंगे अब हम Nitish Kumar को और उनके ऊपर केस किया जाएगा। दरअसल आपके लिए बता दें कि Bihar की राजनीति में इन दिनों हम एस संरक्षक Jitan Ram Manjhi काफी दिनों से चर्चा में हैं और पार्टी के मंत्री सतोष, संतोष सुमन जो हैं वो Nitish Kumar सरकार के मंत्रिमंडल से पहले ही इस्तीफा दे चुके हैं और इसी बीच जो है ये दोनों पार्टियां आमने सामने हैं, यानी कि एक तरफ हम एस यानी कि Jitan Ram Manjhi की पार्टी, तो वहीं दूसरी तरफ Nitish Kumar की JDU, जो कि एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रही हैं और आक्रामक हो गई हैं। दरअसल आपके लिए बता दें कि अभी कुछ दिन पहले प्रदेश के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने ये आरोप लगाया था कि हमने Jitan Ram Manjhi को कहा कि वो अपनी पार्टी का विलय हमारी पार्टी के साथ कर ले, नहीं तो यहां से जाएं। और इसी के साथ Jitan Ram Manjhi की जो नाराजगी थी और उन्होंने कहा था कि मैं इसीलिए पार्टी छोड़ रहा हूं, या फिर तमाम जो चीजें बयान उनकी तरफ से दिए गए थे। और अहम कारण ये था कि 23 तारीख को विपक्षी एकता में नहीं बुलाया गया था Jitan Ram Manjhi को, जिस पर Nitish Kumar ने कहा कि हमने जानबूझकर Jitan Ram Manjhi को नहीं बुलाया क्योंकि हम जानते हैं कि वो BJP के नेताओं से मुलाकात करते हैं और अगर हम उसे उन्हें इस मीटिंग में बुलाते तो वो अंदरूनी जो हमारी आ, यानी कि हमारी जो प्लानिंग की जा रही थी, बातें की जा रही थी, वो सारी बातें जो है वो BJP के, के लिए जाकर बता देते। और उसी बयान को लेकर आज Jitan Ram Manjhi की पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्याम सुंदर शरण ने जो है वो आ, आ, निशाना साधा है Nitish Kumar के ऊपर। उन्होंने कहा है कि Jitan Ram Manjhi अनुसूचित जाति वर्ग के बड़े नेता हैं और उन पर Nitish Kumar द्वारा मुखबिर होने का आरोप लगा रहे। इस पर पार्टी ने तय किया है कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar नहीं माफी नहीं मांगेंगे तो हम उनके ऊपर मानहानि का मुकदमा करेंगे। जी हां, ये बात की गई है Jitan Ram Manjhi के प्रवक्ता की तरफ से। देखना अहम रहेगा क्या अपने बयान को लेकर Nitish Kumar मांगेंगे माफी या फिर सामना करना पड़ेगा Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar को मानहानि के मामले का। आपके लिए बता दें कि सिलसिला, क्योंकि मीटिंग जो है वो कुछ ही दिनों में Bihar में होने वाली है और उससे पहले ही Patna एयरपोर्ट से तमाम फ्लाइटें जो हैं यानी कि उड़ान भरी जा रही है, क्योंकि एक तरफ Jitan Ram Manjhi Delhi पहुंचे हैं तो वहीं दूसरी तरफ Bihar के डिप्टी सीएम पहुंच गए हैं डीएमके यानी कि डीएमके के अध्यक्ष यानी कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एमके स्टालिन से मिलने और उनका समर्थन मांगने के लिए इस विपक्षी एकता को लेकर, क्योंकि आपके लिए बता दें कि लगातार Nitish Kumar जो हैं वो विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने के लिए घूम रहे हैं, यानी कि तमाम नेताओं को तो कर भी चुके हैं, पर अभी भी Nitish Kumar के सामने काफी और चैलेंजेस हैं, क्योंकि एक तरफ जो है ममता बनर्जी ने शर्त रख दी है कांग्रेस के सामने और वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस जो है वो अपनी पृष्ठभूमि को नहीं कर पा रही है मजबूत। और वहीं आपके लिए बता दें कि आज अगर Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav पहुंचे हैं तमिलनाडु तो एम के स्टालिन के लिए वहां मनाने पहुंचे हैं, क्योंकि काफी ऐसे मुख्यमंत्री हैं राज्यों के जिन्होंने इस बैठक से अपने आप को किनारे कर लिया है। जी हां, दरअसल तेलंगाना के सीएम केसीआर ने Nitish Kumar की ओर से बुलाए गए विपक्षी एकता की बैठक में शामिल होने से मना कर दिया है और इसी तरीके का कुछ बयान सामने आया। उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक भी जो हैं वो इस बैठक में शामिल नहीं होंगे, क्योंकि एक तरफ विपक्षी एकता है तो वहीं दूसरी तरफ तमाम ऐसे भी नेता हैं जो इस पार्टी और इस गठबंधन का समर्थन करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने Nitish Kumar की इस बैठक से अपने आप को अलग कर लिया है। खैर, देखना अहम रहेगा कि एक तरफ Nitish Kumar सरकार के सामने है काफी ज्यादा चुनौती, तो वहीं विपक्षी एकता बैठक को लेकर क्या कहेंगे तमिलनाडु के मुख्यमंत्री जिनसे बात करने के लिए पहुंचे हैं Tejashwi Yadav. खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।